के चीफ सेक्रेटरी को हम फोन कर करके बोल रहे हैं भाई और ट्रेनें ले लो।
इस समय जब हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र के दहीसर में भी कई सारे श्रमिक इकट्ठा हुए हैं घर जाने के लिए, उनके लिए व्यवस्था नहीं है, जो विजुअल्स हमने देखे, तो ये समस्या बड़ी है। piyush goyal साहब, निदान क्या है? क्योंकि महाराष्ट्र आपका अपना प्रदेश है, आपका अपना गृह प्रदेश है, जहां से आप आते हैं, काम करते हैं वहां पर, ऐसे में समस्या का निदान क्या है? अगर सीएम लिस्ट नहीं उपलब्ध करा पा रहा, वहां के श्रमिकों को नहीं यहां पर ले पा रहा, तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? क्योंकि सरकार तो उन्हीं की है और इस समय जिस तरह का वाद विवाद बढ़ गया है, चाहे वो संजय राउत हो, चाहे वो अरविंद सावंत हो, चाहे वो सेना के बड़े नेता हो, चाहे छोटे नेता हो, तमाम नेता आरोप लगा रहे हैं।
ऐसा है अमित जी, दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि वो इसका राजनीतिकरण कर रहे हैं। वास्तु स्थिति ऐसी है कि 3050 गाड़ियां निकल चुकी हैं अलग अलग जगह से देश में, हमें किधर कोई तकलीफ नहीं आई, गाड़ियां समय समय पे जा रही हैं, कोई तकलीफ नहीं आई।
जी
इस सब के बावजूद, उस सब के बा, बावजूद स्थिति ऐसी बनी हुई है कि महाराष्ट्र लिस्टें नहीं दे तो मैं ट्रेन चला नहीं सकता हूँ। आखिर एक प्रोटोकॉल एस्टेब्लिश्ड है, जिस स्थान पे उनको जाना है उसके स्टॉपेजेस हमें निर्धारित करने पड़ते हैं, ट्रेन का टाइम टेबल बनता है, उसका रूट बनता है। स्थान पे जाने के बाद रिसीविंग स्टेट को उनकी मेडिकल चेकिंग करनी पड़ती है, क्वारंटाइन की अरेंजमेंट करनी पड़ती है, वो उनको कुछ आर्थिक सहायता कई राज्य देते हैं, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा आर्थिक सहायता देते हैं, उनको किट देते हैं सामान का, खाने पीने के सामान का, तेल का।
जी।
अब वो सब के लिए उनको लिस्ट चाहिए, नहीं तो क्वारंटाइन कैसे करेंगे, मेडिकल टेस्ट कैसे करेंगे, बस कैसे अरेंज करेंगे उनको अपने अपने गांव पहुंचाने का। अब ये तो बड़ी व्यवहारिक बात है, मैं समझता हूं अभी भी कोई वाद विवाद की आवश्यकता नहीं है।
पीयूष जी, लेकिन आप इस समय समूचे विपक्ष के निशाने पर हैं, चाहे भूपेश बघेल हो,
आप सिर्फ और सिर्फ हमें लिस्टें मिल जाए, हम जितनी चाहिए ट्रेन देने के लिए तैयार हैं।
इस समय आप समूचे विपक्ष के निशाने पे हैं, चाहे भूपेश बघेल हो, चाहे महाराष्ट्र की सरकार हो। सोनिया गांधी ने कहा, सोनिया गांधी ने बोला कि संघीय ढांचे को बर्बाद कर दिया इस मोदी सरकार ने, हमने इसे संजो के रखा था।
मुझे लगता है उन्होंने जरा उन्होंने अपने ही राज्यों से भी बात करनी चाहिए थोड़ा बहुत, कितना ज़्यादा सहायता और सहयोग केंद्र सरकार सभी राज्यों को दे रही है।
जी।
मैं मैंने कल परसों भी किसी को ये बात बताई थी कि शायद उनका पकड़ अपने खुद के राज्यों पे ही खत्म हो गई है।
जी।
उन्होंने तो पत्र लिखा था कि एडवर्टीजमेंट बंद करने चाहिए सरकारों को, उनके खुद के ही मुख्यमंत्री उनकी बात नहीं सुनते हैं तो अब हमें क्या सिखा रही हैं।
उनके खुद के मुख्यमंत्री बड़े बड़े इश्तिहार दे रहे हैं फोटो के साथ। तो अब मैं समझता हूं कि उनकी पकड़ कमजोर होते जा रही है, उन्होंने अपनी पार्टी को संभालना चाहिए।
पीयूष जी, शनिवार को श, श, जी पर पर राहुल गांधी बड़े एक्टिव हैं, वो मजदूरों के साथ मिल भी रहे हैं और उनका ये दावा है, वो कह रहे हैं कि केंद्र सरकार ने मजदूरों को सड़क पर आ, मरने के लिए छोड़ दिया। उन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज करी है प्रॉपर फिल्म करके, देखी होगी आपने शायद।
वेल, आप आप समझ सकते हैं कि हम सब दिन और रात बैठे काम में लगे हुए हैं, वो डॉक्यूमेंट्री बनाने में लगे हुए हैं। अब चॉइस देश की जनता का है कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और उनके साथ।